न्याय निगमन की चौथी क्लास में आप सभी का हृदय की गहराइयों से स्वागत करता हूं। दोस्तों, जिन लोगों ने अभी तक न्याय निगमन की पहली, दूसरी और तीसरी क्लास नहीं देखा है, प्लीज़ उसको देख लीजिए, जिससे चौथी क्लास को समझने में आपको कोई दिक्कत ना हो। तो दोस्तों, चौथी क्लास में मतलब कि इस क्लास में दोस्तों हम लोग कथन एक तीसरा कथन को छोड़ दिए थे। तीसरा कथन क्या था? सभी आम सेब नहीं है, मतलब कि सभी ए बी नहीं है। इस प्रकार से बनने वाले कथन को हम लोगों ने नहीं देखा था। बाकी तीन प्रकार के कथन से बनने वाले निष्कर्ष को देखा है। क्लियर? तो इस कथन से बनने वाले निष्कर्ष को यहाँ पे हम लोग देखेंगे। ठीक है, थोड़ा सा ध्यान दीजिए। इस कथन को और एक प्रकार से लिख सकते हैं, सभी आम सेब नहीं है, तो इसको हम और क्या लिख सकते हैं? कोई आम सेब नहीं है। ठीक है, कोई आम सेब नहीं है, इसको हम लोग इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। ये कथन और इसका मतलब एक ही है। तो दोस्तों, इस प्रकार से कथन से दो निष्कर्ष तो बनेंगे ही। ठीक है, सीधा वे में सभी नहीं का सीधा वे में परिवर्तन कुछ नहीं में होता है और उल्टा वे में भी परिवर्तन कुछ नहीं में होता है। जब हम लोग कथन के निष्कर्ष बना रहे थे, ये देखिए, ठीक है, सभी नहीं कथन का सीधा वे में परिवर्तन कुछ नहीं में और उल्टा वे में कुछ नहीं, सभी नहीं का परिवर्तन कुछ नहीं में। कुछ मतलब कि सीधा वे में हो चाहे उल्टा वे में हो, सभी नहीं का परिवर्तन कुछ नहीं में ही होता है। ठीक है, तो चलिए देखिए परिवर्तित करते हैं। क्या सभी आम सेब नहीं है, मतलब कि कुछ आम सेब नहीं है। इसको उल्टा वे में क्या बनेगा? सभी का, सभी नहीं का उल्टा वे में कुछ नहीं होता है, तो क्या बनेगा? कुछ सेब आम नहीं है। क्या बनेगा? कुछ सेब आम नहीं है। ठीक है, इस और अपवाद के दौरान पे एक निष्कर्ष और बनता है। ठीक है, अपवाद पे एक निष्कर्ष और बनता है। इसका क्या है, थोड़ा ध्यान देना इसको भी। सभी आम सेब नहीं है, इसका उल्टा वे में अपवाद के तौर पे क्या बनेगा? क्या लिखिए, सभी सेब आम नहीं है। उल्टा वे में अपवाद के तौर पे ये भी निष्कर्ष बनेगा, थोड़ा नोट करके रखना, सभी सेब आम नहीं हैं। आप थोड़ा से ठंडे दिमाग से सोचिए, सभी आम सेब नहीं है तो सभी सेब आम नहीं है। मैं कह रहा हूँ सभी लड़के फेल हैं क्लास में, तो इसका मतलब सभी लड़के पास नहीं है, सही बात है ना। सभी लोग खाना खा लिया, इसका मतलब कि सभी लोग खाना, क्लियर है। चलते हैं आगे, क्लियर है। तो कथन, एक कथन दे दिया जाए अगर आपको और उनसे निष्कर्ष पूछा जाए तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो चलिए मैं आपको प्रैक्टिस के दौरान पे कुछ कथनें दे रहा हूँ, मात्र सिंगल ही कथन अभी दूंगा इस वीडियो में, तो उनके निष्कर्ष बनाते हैं साथ में। क्लियर है? क्या है? सभी, सभी लाल, सभी लाल हरा है, तो इसके दो निष्कर्ष क्या बनेंगे? कुछ लाल हरा है, लिखेंगे यहाँ पे कुछ लाल हरा है, फिर क्या उल्टा वे में तेजी से कुछ हरा लाल है, ठीक है। दूसरा कथन क्या था? कुछ पेन कागज है, कुछ पेन कागज है, तो इसके निष्कर्ष क्या बनते हैं? सीधा वे में नहीं बनेगा, उल्टा वे में कुछ कागज पेन है, सही बात है ना। और चौथा कथन क्या था? कुछ स्याही, कुछ स्याही रंग है, कुछ स्याही रंग नहीं है, कुछ स्याही रंग नहीं है। तो कुछ नहीं का निष्कर्ष सीधा वे में हो चाहे उल्टा वे में हो, बनता ही नहीं है, ठीक है। और हमारे पास अब आएगा एक कथन और, क्या है? कुछ कागज कॉपी है, कुछ कागज कॉपी नहीं है, कुछ कागज कॉपी नहीं है, तो इसके क्या, सॉरी नहीं, कुछ कागज कॉपी नहीं है तो इसके क्या निष्कर्ष बनेंगे? इसके ना तो सीधा वे में निष्कर्ष बनेगा और ना ही इसका उल्टा वे में ही बनेगा, ठीक है। चलते हैं थोड़ा से और कुछ उदाहरण लेते हैं, ठीक है, थोड़ा से और कुछ उदाहरण लेते हैं और अच्छे समझते हैं, ठीक है। क्या है?
सभी कॉपी बुक नहीं है। क्या है कथन? सभी कॉपी बुक नहीं है। तो इसको और दूसरे प्रकार से भी लिख सकते हैं। क्या है? कोई कॉपी बुक नहीं है, सही बात है ना। तो इस तरह के सभी नहीं के कथन से तीन निष्कर्ष बनेंगे, सही बात है। क्या निष्कर्ष बनेंगे? सीधा वे में कुछ कॉपी बुक नहीं है लिखेंगे, कुछ कॉपी बुक नहीं है। उल्टा वे में क्या बनेगा? कुछ बुक कॉपी नहीं है, कुछ बुक कॉपी नहीं है। ठीक है, एक अपवाद के दौरान पे जो तीसरा निष्कर्ष बनता है उल्टा वे में बनेगा क्या? सभी बुक कॉपी नहीं है, सभी बुक कॉपी नहीं है। क्लियर है? ये या तो ये निष्कर्ष बनेगा या तो कोई बुक कॉपी नहीं है, ये भी बन सकता है, अथवा और क्या बन सकता है? कोई बुक कॉपी नहीं है। ठीक है, तो अगर आपको सिंगल स्टेटमेंट मतलब सिंगल कथन दे दिया जाए और उनसे निष्कर्ष बनाने के लिए कहा जाए तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आप फटाफट उन कथनों के निष्कर्ष बना दोगे। तो अगली क्लास में हम लोग आपको देंगे दो कथन और उनसे बनवाएंगे निष्कर्ष, और ये भी पूछूंगा कौन सा कथन सत्य है, सॉरी कौन सा निष्कर्ष सत्य है कि कौन सा नहीं सत्य है। क्लियर है? तो अगली क्लास आने का तब तक आप वेट कीजिए। जब तक के लिए जय हिंद।